अपने पूर्वोजो के चितर यहां न लगाएं वरना होगा बुरा जानिये छे बाते घर में अपने मरतकों के चितर कहा लगाएं और कहा नहीं लगाएं इस सम्मंध में वास्तु सास्तर में इसपस्टू लेक मिलता है अतह अपने मरतकों या पुरोजों के चित्र आप कुछी तिस्थान पर ही लगाएं आओ जानते हैं कुछ खास छे बाते पहली यहां कभी न लगाएं कभी भी परिवार के मरत व्यक्तियों का चित्र देवी और देवताओं के साथ न लगाएं या रखें इसा करने से देवदोश लगता है दूसरी पुरोजों के चित्र भ्रह्मस्थान में कभी नहीं लगाना चाहिए क्योंकि इससे मांद सम्मान की हानी होती है पश्चिम या दक्षिण में लगाने से संपत्ति की हानी होती है तीसरी, मरतों की तस्वीर घर में सभी जगक नहीं लगाना चाहिए, इसे शुब नहीं माना जाता है, इससे तनाव बना रहता है चोथी, यहाँ भी कहा जाता है कि कभी भी मरत लोगों की तस्वीर जिवित लोगों के साथ ना लगाएं, इससे नकारत्मकता फेलती है पुर्वजो की तस्वीर को बैठक, शेनकक्ष और रसोई घर में कभी भी नहीं लगाना चाहिए इससे पुर्वजो का अपमान होता है और घर में तनाव का माहुल बना रहता है चटी पित्रों की तस्वीर को कभी भी लटकते हुए या जूलते हुए नहीं लगाना चाहिए माननेता है कि इससे व्यक्ति का जीवन भी लटकता और जूलता रहता है यहां लगाएं तस्वीर पहली कुछ वास्तु सास्त्री के अनुसार यदी घर में पूजा पाट का इस्थान इशान कोन में है तो पितों की तश्वीर को पूर्व में लगा सकते हैं वहीं यदी पूजा इस्थल पूर्व दिशा में हो तो तश्वीर इशान में लगा सकते हैं दूसरी यदि पूजा घर से भिन किसी कमरे में पूरवजो की तश्वीर लगा रहे हैं तो उत्तर दिशा की दिवार पर लगा सकते हैं जिससे की पूरवजो का चेहरा दक्षिन की ओर रहेगा तीसरी हाला कि हम आपको यहां सला देना चाहेंगे कि आप अपने पूरवजो की तश्वीर घर की दक्षिन दिवार पर कौने में लगाएं अगर दक्षिन नहीं मिल पा रहा है तो आप पस्चिन के कौने में लगा सकते हैं घर के किसी एक ही इस्थान पर ही पूरवजो की तश्वीर लगाएं वह इस्थान इसा होना चाहिए जो की दिशादोस से मुक्त हो पांचवा जब भी तश्वीर लगाएं तो तश्वीर के नीचे किसी लकडी के गत्ते का सपोर्ट लगाना चाहिए जिससे तश्वीर लट और आया कि अरमस Texan करेया है और एके गार ज Read करेया है करें का गारा parlए को रहरा है त औरे खरे खरे